Hello everyone, welcome back to my channel. शिक्षक नियोजन में फर्जीवाड़ा, व्हाइटनर लगाकर ओवर राइटिंग कर की काउंसलिंग। केवटी बहादुरपुर व बहेरी प्रखंड के सात पंचायतों के दस शिक्षकों का नियोजन रद्द। ये तेरह दो दो हज़ार बाईस आज का न्यूज़पेपर है, दैनिक भास्कर दरभंगा का। इसमें शिकायत होने के बाद जांच हुई तो ये सब मामला जो है सामने आया है। तेरह अगस्त 2021 को एक से पाँच वर्ग के शिक्षकों के लिए हुई थी काउंसलिंग। जिन अभ्यर्थियों का नाम जोड़ा गया है उसको देखिए, यहाँ पे दिया गया है पूरा। सुरेंद्र कुमार महतो, नियोजन इकाई, पंचायत उघरा माहपाड़ा, बहादुरपुर प्रखंड में। जितेंद्र कुमार, पंचायत मेनका वेदा, बहादुरपुर। नवीन कुमार चौधरी, पंचायत लालगंज केवटी। सुप्रभात कुमार, पंचायत लालगंज केवटी। मदन कुमार मंडल, पंचायत करजापट्टी केवटी। पप्पू कुमार यादव, पंचायत रजौरा केवटी। प्रदीप कुमार झा, पंचायत सुसारी तुर्की बहेरी। संजीत कुमार, पंचायत बघौनी बहेरी। राम प्रसाद सहनी, पंचायत बघौनी बहेरी। शिव शंकर सहनी, पंचायत बघौनी बहेरी। तो इन लोगों का जो है बाद में मतलब उसमें जोड़ दिया गया व्हाइटनर और ओवर राइटिंग करके इन लोगों का, जिन लोगों का नाम अभी आप लोग देखे हो। इसमें शिक्षक नियोजन में बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा सामने आया है। त्रिस्तरीय जांच रिपोर्ट में यह बात सामने आई है कि 10 अभ्यर्थियों को फर्जी तरीके से चयनित सूची में शामिल किया गया है। जिला स्तरीय नियोजन कोषांग को शिकायत मिलने पर जांच की गई तो पता चला कि कई नामों को काउंसलिंग प्रक्रिया संपन्न होने के बाद सूची में शामिल किया गया। बताया जाता है कि नामों को जोड़ने के लिए व्हाइटनर का इस्तेमाल किया गया तो कई नामों को ओवर राइटिंग करके शामिल किया गया। ऐसा करने वाले में पंचायत सचिव और मुखिया की मिलीभगत सामने आई है। बताया जाता है कि 30 अगस्त 2021 को एक से पाँच वर्ग के शिक्षकों के रिक्त पदों के लिए जिले के चौहत्तर पंचायत नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग कराई गई थी, जिसमें 304 अभ्यर्थियों की सूची तैयार की गई थी। उस समय पंचायत नियोजन इकाई में बड़े पैमाने पर धांधली हुई थी। इस, उसकी, इसकी पुष्टि जांच रिपोर्ट भी कर रही है। तीन प्रखंडों में सात पंचायतों की काउंसलिंग को दस फर्जी अभ्यर्थियों के नाम जोड़ने की पुष्टि हुई है। जिले के अधिकतर प्रखंडों में इस तरह की तरह के सामने आ सकते हैं मामले। बताया जाता है कि जांच रिपोर्ट में केवटी के कर्जापट्टी पंचायत सचिव पुरुषोत्तम कुमार सिन्हा, रजौली पंचायत सचिव कमलेश कुमार मिश्रा और मुखिया इफ्तिखार अहमद, लालगंज पंचायत सचिव आलोक कुमार ने फर्जीवाड़ा किया है। इसी प्रकार बहादुरपुर प्रखंड के पंचायत उघरा महापारा और मेनका बेदा के पंचायत सचिव ने रजिस्टर में ओवर राइटिंग करके नाम जोड़ दिया। बहेरी प्रखंड के सुसारी तुर्की और बघौनी पंचायत के पंचायत सचिव पर फर्जीवाड़ा करने की बात सामने आई है। डीओ विभा कुमारी ने फर्जी दस अभ्यर्थियों के नियोजन को रद्द कर दिया है।
उन्होंने प्राथमिक शिक्षा निदेशक सहित ज़िले के वरीय पदाधिकारियों को इसकी सूचना दी है। वहीं दूसरी ओर यह बात भी सामने आ रही है कि शिक्षक नियोजन में ज़िले की कई पंचायतों में काउंसलिंग के दौरान बड़े पैमाने पर गड़बड़ी की गई है। अगर इसकी निष्पक्ष जांच कराई जाए तो कई पंचायत नियोजन इकाई की कलई खुलकर सामने आ जाएगी। सिर्फ केवटी बहादुरपुर और बहेरी प्रखंड में ही नहीं, ज़िले के अधिकतर प्रखंडों में इस तरह के और भी मामले उजागर हो सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगी फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। जो भी लोग चैनल पे नए आ रहे हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।